सो हेलो फ्रेंड्स, एक और नए लर्निंग वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बुलिश रिवर्सल डबल बॉटम के बारे में बताने वाला हूं। कई लोग इस पैटर्न को डब्लू पैटर्न के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप भी वास्तव में मार्केट से पैसे बनाना चाहते हैं तो आपको लर्निंग पे फोकस करना पड़ेगा। आप जितना अधिक लर्निंग करेंगे मार्केट से, आप उतना ही अधिक प्रॉफिट बना पाएंगे। तो इसके लिए करना क्या है, सिंपल नहीं, आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि इस चैनल पर जो भी नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए और मार्केट को आप काफ़ी अच्छे से सीख पाएँ। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सिंपल नहीं, सबसे पहले Laptop का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करते हैं, उसके बाद से मैं आपको समझाता हूं। तो यहाँ पर आप जो एपिसोड ये देख रहे हैं, ये एपिसोड जो है दो है। इससे पहले जो है पार्ट वन का जो वीडियो है आपको यहाँ पर बिग अनाउंसमेंट में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सभी वीडियो को एक जगह देखना चाहते हैं तो सिंपल नहीं, आपको प्लेलिस्ट में आना है। प्लेलिस्ट में आएंगे तो आपको यहाँ पर चार्ट पैटर्न फ्री कोर्स के नाम से प्लेलिस्ट बनाया गया है, तो आप यहाँ पर आकर देख सकते हैं। तो चलिए अपने वीडियो के मेन टॉपिक पे आते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा हूँ bullish reversal chart pattern. Part one video में देखेंगे तो आपको काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा। बेसिक कॉन्सेप्ट, बुलिश क्या होता है, रिवर्सल क्या होता है, सभी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो देखिए, ये जो यहाँ पे आप पैटर्न देख रहे हैं, ये चार्ट पैटर्न जो है, इसका नाम जो है बुलिश रिवर्सल डबल बॉटम या फिर डब्लू पैटर्न। जैसा कि मैंने वीडियो के शुरुआत में ही बताया कि इसको जो है कई लोग डबल बॉटम के नाम से जानते हैं और कई लोग जो है इसे डब्लू पैटर्न के भी नाम से जानते हैं। तो ये समझ लिए। चलिए ये चार्ट में आपको किस तरह से देखने के लिए मिलते हैं उसे समझाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये जो ऊपर में एक लाइन होता है, एक नीचे में यहाँ पे ये लाइन दिया गया है, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे ये जो लाइन है ग्रीन कलर का, यहाँ पे ये जो है यहाँ पे ये आ, ब्रेक कर रहा है और यहाँ पे ये जो है अप साइड में है, यानी रेजिस्टेंस जो है यहाँ पे ले रहा है। उसके बाद से यहाँ पे जो है ये जो है अप साइड में ब्रेकआउट कर दिया है। तो ये जो लाइन है यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये जो मैं निशान लगाया हूँ इसको हम नेक लाइन कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, नेक लाइन कहते हैं। और नीचे में यहाँ पे देख सकते हैं, तो नीचे में है तो इसको हम क्या कहते हैं, बॉटम कहते हैं। इसलिए इसका नाम है डबल बॉटम। यानी कि मार्केट जो है यहाँ से जस्ट नीचे में आया है, तो यहाँ पे एक बार जो है यहाँ पे बॉटम पे क्या कहेंगे, सपोर्ट लिया है, एक बार सपोर्ट लिया है, जस्ट ये ऊपर गया है, फिर रेजिस्टेंस लेकर आपस जो है इसी लाइन पे यहाँ पे जो नीचे में ये दिया गया है इसी के जस्ट यहाँ पे फिर से मार्केट ने सपोर्ट लिया है। यानी मार्केट ने यहाँ पे आ, दो बार बॉटम बना है, दो बार, इसलिए इसका नाम है डबल बॉटम। सब फर्स्ट बॉटम यहाँ पे है, सेकेंड बॉटम जो है यहाँ पे है। तो इस तरह का सिनेरियो यदि चार्ट पर आपको देखने के लिए मिलता है तो इसको हम बुलिश रिवर्सल डबल बॉटम के नाम से जानते हैं या फिर डब्लू पैटर्न के नाम से जानते हैं। तो इसमें देखिए एंट्री आपको कैसे करना है, एग्जिट कब करना है और टारगेट कितना लेना है, उसे समझने से पहले जो है इसमें कुछ बातें होती हैं जो आपको समझना होगा। जैसे कि कई बार आप देखते होंगे कि मार्केट में आप एंट्री ले लेते हैं, जैसे ही आप एंट्री जैसे कि अप साइड का लेते हैं, मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाता है, जस्ट आ, नीचे आ जाता है, आपका एसएल हिट हो जाता है, यानी कि आपका लॉस हो जाता है। तो उसको कहते हैं फेक ब्रेकआउट, यानी फेक चार्ट पैटर्न, यानी कि जो चार्ट पैटर्न था वह जो था गलत चार्ट पैटर्न था, उसे ट्रैप करने के लिए बनाया गया था। तो देखिए अगर आप जो है bullish reversal chart pattern chart पे बनता है तो क्या जो चार्ट पैटर्न बना है बिल्कुल सही चार्ट पैटर्न बना है, यानी मार्केट में वो वर्क करेगा कि नहीं करेगा, उसके लिए जो बातें हैं उसे मैं समझाने का प्रयास करता हूं। तो सबसे पहले जो है ये जो आपको चार्ट पैटर्न देखने के लिए मिलेंगे, ये जो है मार्केट का ट्रेंड कैसा होना चाहिए, मार्केट का जो ट्रेंड होना चाहिए वह डाउन ट्रेंड में होना चाहिए। कैसा ट्रेंड होना चाहिए? डाउन ट्रेंड में होना चाहिए। और वॉल्यूम जो होना चाहिए वह इंक्रीज होना चाहिए। वॉल्यूम कैसा होना चाहिए? इंक्रीज होना चाहिए। इंक्रीज का मतलब होता है वॉल्यूम जो है बढ़ते रहना चाहिए। अब आइए समझते हैं कि इसमें आपको एंट्री कैसे लेना है। तो एंट्री जो है सबसे पहले आपको बनने का इंतज़ार करना है। जैसे कि यहाँ से मार्केट का जो ट्रेंड है डाउन ट्रेंड में है, जस्ट मार्केट यहाँ से नीचे आया है तो नीचे आया है तो मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लिया है, जस्ट फिर से ऊपर गया है, ऊपर रेजिस्टेंस लिया है, उसके बाद से फिर नीचे आया तो नीचे आया तो जस्ट यहाँ पे ये जो पहला सपोर्ट था ये पहला बॉटम हो जाएगा, ये दूसरा बॉटम हो जाएगा। जब जो है इसको यहाँ पर ये जो नेक लाइन है, नेक लाइन को जब ये ब्रेक करेगा आपको यहाँ पे क्या कर लेना है, एंट्री कर लेना है। नेक लाइन को जैसे ही ब्रेक करेगा इसको एंट्री कर लेना है और टारगेट जो है आपका रहेगा यहाँ से मार्केट का, और जब यहाँ से फॉल करना चालू किया है यहाँ से जस्ट आप इसी का जो है यहाँ से यहाँ तक आप टारगेट बुक कर सकते हैं, यहाँ तक आप टारगेट ले सकते हैं। और आपका जो एसएल होगा यहाँ पे जो नीचे का सपोर्ट है इससे थोड़ा नीचे जो है आप अपना एसएल रख सकते हैं। तो इस तरह से आपको इसमें एंट्री करना होता है। I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। डब्लू पैटर्न कैसे काम करता है मार्केट में आपको ये समझ में आ गया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।